अलो, गुड मॉर्निंग दोस्तों, गुन 30 जून 2018 की प्रिलिम्स अपडेटर स्रीज में आपका स्वागत है, यहाँ पे हम तह हिंदू, P.I.B. और न्यूज ओन एर की जो इंपोर्टन न्यूज़ वो हम यहाँ पर डिसकस करने वाले हैं, तो चलते हैं आज गे हमारी डिसकस होता है, उस दुरान काफी सारी चीज़े बाहर निकल गए थे, मदलब इत्रिया से एर्थ समिट के दुरान इंवर्मेंट के लिए बहुत से एग्रिमेंट्स हुए थे, काफी जो कॉन्फरेंस वगरा थी, वो स्टार्ट होगी थी, इसके जाती और नहीं कन्वेंशन से वो चलता है, कुछ basic fact हम जा लेते हैं, context है पहले तो आप वो बता दू, context है कि अभी इंडिया जो इसके अंदर अपना पैसा देता था, contribution देता था कि पहले देता था 12 million dollar, 12 lakh million dollar अभी इन्होंने बढ़ाकिये कर दिया 15 lakh million dollar की बात यहां पे की गी है, तो context कुछ इस वरकार था, जो हमने आपे देख लिया, अब देखते हैं आगी, अगली जो बात हम करते हैं आपे इसकी basic features की, वो ही है कि 1992 में तो आट summit के दुराण बनाए गया था, काम क्या था, काम सही है था, कि जो भी environmental problem है, इनसे नहीं पढ़ना है, इनसे नहीं पढ़ने के लिए, हमें उस पैसा confusion और कोई चीज नहीं है, जहां पर हम confused हो सकते हैं, सबसे एहम बात है कि funding देता किसको यह, वो कापी ज़्यदा important हो जाती है, developing countries वो, जिन भी countries के लिए, देखो, develop country के पास तो पैसा खूब होता है, तो उन्हें तो ज़रोती नहीं है funding की, तो वो country जिनको पैसे की ज़रोता ह स्टार्टिंग में क्या था, कि world bank के अंडरा था था, मैं लो, world bank इसे monitor को जाता था, बड़ बाद में इसे कया गया, अलग से ही, इसे administrative का department हो बना दिया गया, तो यह आपको धानक नहीं, कि स्टार्टिंग में इसका world bank टेस्टी थी था, और इसके बाद में, खुदी नहीं अपना काम हो करना, अब funding देता कि स्टार्टिंग में इसके इंस्टूट कर, वो यहाँ पे important हो जाता है हमारे लिए, तो यह एक तो funding देता है मीनावाटा convention को, यह आपको धानक नहीं, कि मीनावाटा convention थी वो मरकरी के लिए थी, जो की जापान में होई थी, इसके बाद में अगली थी, वो थी UN CBDN, जो biological diversity थी उसको बचाने के लिए, जिसमें दो चीज़े थी, एक तो cartagena protocol था और एक नगया protocol, क्यों दो convention यह हुई थी ना, जो biological diversity वाली, इसमें दो चीज़े मैंने आपको बताई, एक तो cartagena protocol थी, जो कि biological diversity जे जीम क्रोप अगरा होई, इन से नही यह लिए कि भी ऐसा नहीं हो, कि आप कोई भी GM क्रोप बनाओ, और उस GM क्रोप की हो जैसे, जो specie हो खतम हो जाए, इसके बाद में बात की जारी थी, नगया protocol में यह था, कि भाई, जो local area ना, उनको भी benefit मिला चाहिए, अगर जैसे आप कोई भी experiment गरा कर रहे हो, किसी area में जाकि, तो ऐसा नहीं के सारा benefit आप लेकर जाओ, वाकर local area को भी उस research का कुछ में कुछ वायदा है, वो मिला चाहिए, इसके बाद में आती है UNCCD, जो United Nation का CCD है उसकी बात आप पर की जारी है, जो कि आपको बता कि डेजटिफिकेशन के लिए मैं लिए काम करता है, चलो आप मेंट जान के लिए जो convention होई थी, उसके लिए फंड हो जाता है, तो यह आपको धान रखना है कि यह funding किस-किस के लिए देता है और किस-किस के लिए नहीं देता, आप यह यादगलों के लिए इन के लिए देता है, पांच-छो के लिए तो आपको सारा issue रह गए निसा समस्यों के समधान हो जाएगा, तो यह आपको धान रखना है कि एक ही हो गया Mercury, दूसरा हो गया POP, जो Stockholm Convention हो गया, तीसरा CBT हो गया, चो था UNCCD हो गया, और 500 हो गया UNFCCC, तो यह पांच जो को Global Environment Facility हो फंड देती है, यह आपको यह आपको अच्छी से clear रखना है, तो बेसि इसकी structure हो गए बदल दी गी, और इसकी जो ownership है वो भी चेंजर कर दी गी थी, तो इसलिए बाद में Profitancy Improvement है, वो पाया था, अब चलते हैं आगे, अगला जो आर्टिकल हो गया है, स्कोच अवार्ड के बारे में, तो क्या है स्कोच अवार्ड इसके बारे हम जान लेते हैं, पहले context का हैं, वो भी मापको पता हूँ, देखो context ही है, कि आपको बता है कि सागरमाला प्रोजेक्ट इंडिया में चल रहा है, और उस सागरमाला प्रोजेक्ट को गोल्ड अवार्ड दिया गया है, इस्टोक अवार्ड के था है, तो हम देख लेते हैं कि है क्या, देखो score जो अवार्ड है, यह basically human excellence और जो agent जिन्होंने Indian society के लिए अच्छा काम किया है, उन लोगों को दिया जाता है, महली, institute वगएरा को, यह आपको यह आप ही जान रखना है, मतलब human excellence के लिए जिसने अच्छा काम किया है, या प्यक्त के से agent के थोड़ पर काम किया है, Indian society के तो आपको चीज़े भूलनी नहीं है, आपको चीज़े सभी आपे याद रखनी है, साथ-साथ UISB करते होए चलना है, इसके बाद में बात यह है कि civilian owners का award है, इंडिया का highest tap का है से बोल सकते हो, कि civilian owner का award गोन सा है, वो आपको देना रहा है, इस coach award है, उसकी बात यहापे कि पर इंडिया को दिया जाएगा, या फिर उस ministry को दिया जाएगा, बाकियों दिया जाता है, या आपको यहापे धान रखना है, कौन कोचा सेक्टर के लिए, या तो अच्छी governance के लिए काम किया है, या फिर financial sector के लिए, या फिर banking sector के लिए, या फिर technology, या फिर cooperative, citizenship, या फिर economics, मतलब बात ही आगी, कि इंडिया के लिए, जिन्होंने society को develop करने के लिए, काफी अच्छा काम या इपना contribution ही बाया है, या इकतरी से मानवता के लिए अच्छा काम के लिए, उन सब को यह award है, वो दिया जाता है, दिया अप individual को नहीं जाता है, बस यह एक important point यहापी बन है कि आप यह बात करते हैं, इस coach है, वो एक consultant जी service है, जो कि एक think tank है, जो कि social economic issues होते हैं, उन से deal करती है, और inclusive growth है, उस पर भी focus है, वो करती है, तो यह आपको धानकना है, कि this coach consultant जी service है, वो एक think tank है, जिसके दोरा this coach award है, वो दिया जाता है, आप बोचकते कि human excellence और Indian society के लि तो जो सागर माला project के लिए basically है, वो दिया गया है, अब सलते हैं आगे, अगली जो news आई है, वो आई है, woman entrepreneurship platform के बारे में, तो देखो जो woman entrepreneurship platform था, वो एक initiative था, नीतिया होगा, क्यों, नाम से तो आपको समझ में आ रहा होगा, कि woman को entrepreneurship के महौल में आगी लेके जाना, देखो वो हमारे देश में woman है ना, वो entrepreneurship में काफी पीछे रहें, बल एक तरिके से MSME सेक्टर में देखा जाए, तो woman का contribution तो है, अमना नहीं कर सकते हैं, बट इतना भी नहीं है कि वो lead role निवास के हैं, तो woman को lead role दिया जासके, entrepreneurship के मामले में, इसलिए एक ecosystem बनाया जासके हैं, ताकि woman है, वो पूरे all or India में या all or world में एक डंक से काम है, कर सकें, तो इसलिए एक building एक ecosystem है for woman, इसके लिए basically इसको focus करते हैं, वो क्या गया था, इसमें क्या होगा different NGO अगरा या business groups हैं, उनकी help लेते वे government है, woman को आगे लेके आगी, और woman empowerment में आप इसका user कहीं कर सकते हो, इसके बा education sector में और nutrition sector में, तो इसलिए इन sector में काफी जापा हो सकता है, MSME जो ministry थी, वो एक जुलीस में काफी अपना support है, वो कर रही है, तो यह कुछ basic जो चीज़े थी, वो में आपे ध्यानक नहीं है, नेक्स जो हमारा article है, नेक्स जो हमारी news है, वो आई है, वो आई है, डोर्निय जो maritime petrol aircraft है, यह इंडिया ने अभी Cecil's को gift है, वो किया है, तो यह आपको धानक ना कि Cecil's को भी recently gift किया है, इसका आपकी features कहा है, देखो एक तो बहली बात है, साथी है, मतलब make in India आप प्रोग्राम केता है, तो आप बोल सकते हो, कि इसे डोलग है, क्या गया गया, इसके monitoring के लिए, कि भई कहीं, देखो island की country आपको बता है, obviously Cecil's, तो वहाँ पे cellulence हो करा काफी important जाती है, और उसके लिए ही इंडिया के द्वारा ही gift है, वो किया है, अब हम यहाँ से current से एक चीज़े और टच करके देखते हैं, वो है Egyptian island, देखो Egyptian island वो Cecil's के अंदर ही आता है, और अभी आपको बता दूँ कि उस टाइम पर लगबग 2015 के टाइम पर शेचल के साथ agreement हुआ था, कि वही Egyptian island को इंडिया डवलप करेगा, बट आपको बता ही हमें हर जगह पोजिशन या जो प्यूपक से पार्टे हों कुछ बंगा करती रहती हैं, तो वैसा ही वहाँ पे तो अभी उमेद ये जता ही जा रही थी, कि जो ही जेचल के प्रस्टेंट साथ भारे इंडिया आएंगे, तो इस मामले को आपस में settlement है, वो कलिया जएगा, तो उसको लेकि न्यूजिक तो आपको धाना करना कि एजब्शन आइलेंड है कहां पे, आपको location पता होना थी है, इसके बाद में चलते हैं आगे, अगला जो article हुआ है, solar चर्खा mission के बार में, solar चर्खा mission है, ये president के द्वारा भी इसको immigrate है, वो किया गया है, इसके बाद में है क्या, काम कैसका, इसका main काम यह है कि generate rule employment and contribution in green economy, बलब rule employment है, उसको generate करने के लिए, इसके साथ ही हमारी green economy contribution है, वो बढ़ाने के लिए इसको start है, वो क्या गया है, देखो बात ऐसी है, कि rule area में employment कैसे बढ़ा जागा है, वो हम देखते हैं इसके तरू, starting में तो government दो साल के लिए subsidy दे रही है, पांसो पचास क्रोड लिए, तो amount वगरा यार दखने की जरूत है नहीं यह आपे, कि कि इतन दूरों में, मतलब 400-2000 लोगों के बीच का एक group cluster बनाया जागा है, हैज जगा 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 पे, और उस cluster को फिर government इसके लोगरा देखे, वहाँ पे उनको empowerment, empower किया जाएगा, ताकि वो MSME सेक्टर में आगे जा सके, तो आपको बढ़ाद दूँ कि इंडिया का MSME सेक्टर है वो लोगों को बहुत जगा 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 है, देखा जैतो हमारे देशके में, even 60% जो employment मिलता है, वो MSME सेक्टर में ही मिलता है, जैसा कि हमने कर पर सो discuss भी कहता, कि MSME सेक्टर का criteria अलग-लग होता है, UN के coding तो होता है, वो तो होता है, employee का अधार पे, कि एक जगा 10 employee है, फिर दस्तेजादा है, फिर साथ साथ है, जब कि इंडिया का coding standard ऐसे हैं, कि पांच कोड तका turnover होता है, तो हो अलग-लग criteria है, तो MSME सेक्टर के आए, मेकिसम लोगों को रोजगार हो देता है, तो अभी बात दी की जारी है, कि solar चर्का mission के तैत, government cleaning के भी, एक लाट जोग है, वो create करने वाली है, ताकि जो भी employment की समय से है, उसे निप्ता आजास के, यह आपको आपको बेसिक सिजे ध्यान रखना है, इसके साथ ही पांच code woman है, उनको भी इस स्की में include करने की बात हो की जारी है, कि woman को भी आपको फोकस क्या जाएगा, उनको भी इसकी लोगरा के साथ थोड़ सपोर्ट है, वो क्या जाएगा, तो गोर्मिन जगर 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 पर cluster दना रही है, उन cluster की help से उनको employment है, वो दिया जाएगा, यह इसका basic concept है, तक green economy है, उनका use करते विया आगे काम है, वो क्या जास है, तो यह आपको धान रखना है, कि काफी important जो feature का, वो मैंने आ बता दिया, solar चरखा mission का, सलते हैं आगे, अगली जोने उसके वोती सागरमाला प्रोजेक्ट के वारे में, तो उसके वारे हमने ओलेडी discuss कर लिया है, कि बावनवा सपोचर व समिट हुआ था, तो उसके दुरान सागरमाला प्रोजेक्ट को gold award दिया गया है, क्यों, क्यों कि सागरमाला प्रोजेक्ट ने infrastructure sector के लिए बहुत अच्छा काम किया है, और इससे के साथ ही एक award दिया गया है, जिसका नाम है order of merit, order of merit भी इसे list में award है, वो दिया गया, तो यह important बन जाता है, बात करते हैं सागरमाला प्रोजेक्ट की, तो वो एक shipping ministry के अंडरा दने वाला एक प्रोजेक्ट है, जिसका main focus ही है, कि जो हमारे coastal area है, उसको economy hub के तोर पर विक्सित करना, बहुत सकते हो, उसको काफे ज़ागी लेकर जाना, port को जो infrastructure है, उसको boost करना, ताकि वहाँ पर logistic service है, वो जल्दी हो सके हैं, और एक तरिकी से आप बोल सकते हैं, हमारा जो port है, वो व क्या गया है, तो यह कुछ basic features थे हैं, तो points थे, अगली जो article आई है, वो आई है, word food price के बारे में, तो word food जो price है, वो recently दो लोगों मिला, एक तो मिला Dr. Lawrence Hotgo, और एक और मिला Dr. Nobrego, तो यह आपको धानक ना है, कि कि इनको award है basically दिया गया, क्यों? इनको award इसलिए दिया गया ह जो malnutrition की परोल होती है, उसके लिए काफी चाश टेप है, वो उठा है, यह तो हो गया हमारा, यहाँ पर context, अब हम बात करते हैं, world food price की, world food जो price है, यह actually आप बहुत सकते हो, कि यह काफी important global award हो जाता है, तो इसके बारे में ध्यामेदान रखना है, prominent global award है, जो कि किसली जाता है, यह में लिया तो किसी ने malnutrition के लिए इच्छा काम किया हो, या फिर किसी ने भूप मेरी के लिए चाश टेप उठाए हो, या पिर आप बहुत सकते हो, कि food security के लिए बहुत अच्छा काम किया हो, जो फूड से लिटेड हो, उनको यह award हो basically दिया जाता है, देखो award है, वो announcement तो अब हो गया है, बाकि award दिया जाएगा हर साल जिसे world food day होता है, United Nations की तरफ से वो होता है, तो हर साल सोल एक्टुपर को UN food, world food day होता है, और उसी दिन ही award हो दिया जाएगा, यह आपको basic features यहाँ पर एक दाल रखने, चलो आप यह बताएगे कि जो भारत तन जो award हो कब दिया जाता है, भारत तन अवार्ड की इस मोग्के पर जाता है, वो आपको comment box में बताना है, उसकी भी date fix काम किया था मानुता के लिए, तो यह भी आपको तो डाया पर धान अपने की award किसके दोरा इस्टार्ट किया गया था, यह भी यह नूज में था, अगरी जो नूज आईए, वो आईए strategic petroleum video के बारे में, SPR प्रोग्राम के बारे में, तो क्या है SPR प्रोग्राम, इसे हम यह भी इंडिया के पास तो storage होने चाहिए थोड़ा बहुत हो, और इसलिए इंडिया strategic petroleum video बना रहा है, ताकि उनकी help से अगर कहीं भी इस्व हो जाए, तो तीन-चार महिने तो petrol हो गया रहा है, उसका जंजट ना हो, और हमाराम से user कर सके हैं, पहले इंडिया क्या कर रहा है तो उसके दिरूब बना जा रहे है, strategic petroleum बनी जरूब, तो अभी government ने पहले 5 million metric ton के तो जरूब बनाने की बात की थी, और अभी 6.5 की और बनाने का प्रस्ता हो दिये दिया, पास तो बन चुके हैं, आगी और बन रहे हैं, तो वो हमें आपे धान लगने हैं, उनके हमारे में में देख लेते हैं, जाड़ेट से कि खांगा बनेगे हैं, वो हम देखते हैं, एक तो बनेगा चान्दी खोल में, जो की है, उरिसा में, दूसरा आता है पौदूर में बनेगा, जो की बनेगा कनाटका में आता है, यहां पे बनेगा 2.5 million metric ton का, और चान्दी खोल में जिसके चमता होगी 4 million metricton तो यह important feature हो जाता है अब बनेंगे कैसे इनको ऐसा नहीं को टेंक वगरा बना जाएंगे देखो जमीन के अंदर काफी रोक आप होती है कि कि सुरंग वगरा चटाने वगरा इस तरह की रोक जो होती है ना चटाने वगरा इनके अंदर एक्चुली इनको सुट्लिमेंट है वो क्या जायगा इसके लाव आप देखो तो इंडिया में तीन जो बने गए हैं वो बने गैक तो विसागा परणिया में एक मैंगलुरो में एक पुडूर में और पॉसागा प्रणिया आपको बदा रहे हैं आंडर वुदेस में तो यहां पे इस इनके लिए government ने एक possible purpose vehicle बनाया जिसका नाम है Indian strategic petroleum reserve limited यह इनको एक्चुली monitoring बगएरा है यह इनकी देखवाल हो गएरा सारा काम है वो करेगी तो यह थी न्यूस अब देखते हैं आगे लग न्यूस अगली जो न्यूस वाई यह संपर्क पॉर्टल के बारे में तो संपर्क पॉर्टल है वो government के एक digital platform है जिसका मैन मोटो यह है कि जो job seeker लोग होते हैं जिनको job की जरोते हैं वो लोग इसके साथ ही जो लोग job provide कर राते हैं जो की job requirements होते हैं उनको आपस में connect क्या जासके जिस तरगे से आप example ले सकते हो कि nooky.com है जो आप उसके जो फ्री जोब अलडिसे.com वीशेट से ना उससी तरगे से गोर्णमें ने पॉर्टल मिला है ताकि यहां पर जिन लोगों को रोजगार ची वो अपनी qualification हैं डाल और जिन लोग companies गया जिन है employer की जुरूता है वो भी इतने requirement हैं डाल दो फिछ जैसे demand supply फूर्टल हो रही है उसके coding हो अपना काम है वो कर सकते हैं तो इससे एक तो यह हो सकता है benefit होगा कि एक तो skill वगरादी मिलेगी इसके साथ लोगों को रोजगार भी मिलेगा तो इसके benefit होने तो यह आपको जाना करें कि संपर पोर्टल है वो एक डिजिटल पोर्टल है तो इस तरह के यह थी आज की हमारे discussion फिलाल की discussion में इतना ही है तो thank you very much for discussion